नमस्कार दोस्तों, आप लोगों का स्वागत है मेरे YouTube channel SSC उड़ान में। जैसे कि आप लोग जानते हैं, मैं आप लोगों की ALLAHABAD HIGH COURT की एग्ज़ाम की तैयारी कराई है पूरी। अब मैं आप लोगों के ग्रुप डी का जो मेंस का एग्ज़ाम होने वाला है, जो लोग 12 नवंबर के लिए थे उनके एग्ज़ाम की तैयारी करा रहा हूँ। फिलहाल मैं आज लेकर आया हूँ कि हमारे ग्रुप डी की जो तेईस जुलाई और तेईस जुलाई को और हमारा कितना हुआ था तीस नवंबर को जो पेपर हुआ था, अब इनकी ओवरऑल कट ऑफ कितनी जाने वाली है, जो एक मेरिट बनेगी पास के लिए वो कितना जाने वाला है, हम लोग बात करेंगे इसके ऊपर। तो गाइज हम लोग स्टेज फर्स्ट और स्टेज टू दोनों के पेपर को एनालाइज करके बात करेंगे कि कितना हमारा स्टेज फर्स्ट का लेवल रहा था और किस लेवल का हमारा स्टेज टू का रहा था। तो हम लोग दोनों को ही मिलाकर एक अनुमान लगा सकते हैं कि हमारी कट ऑफ कितनी जाएगी। ठीक है गाइज, जो लोग मेरे चैनल पे नए आए हुए हैं, अगर उन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो वो लोग सब्सक्राइब का बटन दबा दें। सब्सक्राइब का बटन आप लोगों को नीचे मिल जाएगा। आप लोग जब सब्सक्राइब का बटन यहाँ पर दबाएँगे तो उसके बाद आपको एक बेल आइकन दिखेगा। बेल आइकन से क्या होगा, जब भी मैं कोई भी वीडियो आप लोगों के लिए लेकर आऊँगा तो आप लोगों को वो वीडियो का Notification मिल जाएगा। इससे आपको पता लग जाएगा कि मेरा वीडियो अपलोड हो गया है, तो आप लोग उसको आसानी से देख सकते हैं। ठीक है गाइज, नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं जो हमें बात करनी है एग्जाम के बारे में कि हमारा लेवल कितना जा सकता है, कितनी कट ऑफ जा सकती है। तो अगर मैं बात करूं ग्रुप डी के एग्ज़ाम के फर्स्ट स्टेज की, जो हमारा पहला एग्ज़ाम हुआ था, जैसा कि सब लोग जानते हैं कि बहुत लो लेवल का आया था। कैसा आया था? बहुत लो लेवल का आया था। बच्चों ने स्कोर किया है 90 प्लस, बहुत से बहुत ज़्यादा स्कोर किया गया है। ठीक है गाइज, लेकिन हमें ये नहीं तय करना है कि 90 प्लस स्कोर किया है तो जो आयोग डिसाइड करेगा, आयोग जो डिसाइड करेगा वो कट ऑफ उनकी 90 प्लस जाएगी, ऐसा बिल्कुल नहीं होता है। वो सारे ही स्टूडेंट्स को देख के एक कट ऑफ बनाते हैं जिससे छात्रों को कोई किसी को भी नुकसान ना पहुंचे। तो हम लोग बात करते हैं अलग-अलग सब्जेक्ट की कि कहां से कहां तक को बुलाया गया था और अब क्या चांसेस हैं हमारे स्टेज टू और स्टेज वन को मिलाकर कितना कट ऑफ जा सकता है। तो अगर मैं बात करूं हिंदी की, तो अगर हमारे हिंदी में पहले कितना था, तेईस से पच्चीस तक, और यहाँ पर कितना मैथ की इंग्लिश की बात करूँ तो हमारे चौबीस से बीस से चौबीस तक, अगर जीएस की बात करूं तो 20 से हमारा 22 नंबर तक अगर आप लोग करके आए हैं। अगर मैथ की बात करूं तो 23 से 25 तक। ये गाइस मैं आप लोगों की बात कर रहा हूं। अगर हम लोग इसका टोटल लगाएंगे तो कितना आएगा, तीन और तीन छः और दो दो चार आठ, ये कितना आ गया हमारा टोटल 86 आ गया। और इसका अगर मैं टोटल लगाऊं तो कितना आएगा हमारा 96 आएगा। ठीक है गाइस, तो आप लोग का यहाँ पर मिला 86। 86 का मेरा क्या मतलब है, आयोग ने बुलाया इससे कम वालों को भी है, लेकिन मैं इससे आप लोगों को ये बताना चाह रहा हूँ कि यहाँ पर 86 कट ऑफ अगर फर्स्ट स्टेज में आप लोगों के 86 या 85 से एबव मार्क्स आए हैं तो आप लोग सेकंड स्टेज के लिए बहुत अच्छे हैं। मतलब आप लोगों का जो सेकंड स्टेज का एग्जाम हुआ, अब आपकी जो ओवरऑल मेरिट बनेगी सेकंड स्टेज के भी मार्क्स आपके काउंट होंगे। तो अगर आपके 80 प्लस मार्क्स हैं तो आप लोग जो ओवरऑल कट ऑफ बनने वाली है उसमें आप लोगों का बहुत चांस है। नेक्स्ट बात कर लेते हैं हम लोग स्टेज टू की।
स्टेज टू की बात करें तो स्टेज टू का कैसा लेवल रहा था आप सभी जानते हैं, एकदम उन्होंने बहुत ज़्यादा हार्ड लेवल कर दिया था। जिस तरीके से फर्स्ट लेवल था उस तरीके से बिल्कुल पैटर्न चेंज करके एकदम हार्ड लेवल में एग्जाम को करा दिया है और काफ़ी बच्चों को दिक्कत हुई है। तो अगर मैं बात करूं हिंदी की, तो हिंदी हमारी बहुत ही ईजी आई थी। जैसे कि सभी लोग जानते हैं हिंदी हमारी कितने नंबर तक अगर हम लोग करके आए हैं तो बिल्कुल सही है। 23 से 25 के बीच में अगर हम लोग करके आए हैं तो बिल्कुल सही मार्क्स लेकर आ रहे हैं। अगर मैं इंग्लिश की बात करूं तो 20 से अगर हम लोग 24 तक करके आए हैं तो बहुत सही मार्क्स आए हैं हमारे। अगर मैं मैथ जीके की बात करूं तो 18 से, जीके का लेवल बहुत ज़्यादा टफ था, इसमें देखा नहीं जा रहा था कि किस तरीके के क्वेश्चन है, लेकिन काफ़ी क्वेश्चंस ऐसे थे जो हर एग्जाम में पूछे जाते थे, यानी रिपीटेड क्वेश्चन थे, जो कि मैं आप लोगों को कराता हूँ अपने 35 के डेली की जो जीके देता हूँ उसमें कराता हूँ, वो क्वेश्चन थे हमारे जीके में जो हर बार पूछे जाते हैं एग्जाम में, हर किसी एग्जाम में रिपीट होते हैं, वो क्वेश्चन थे। अगर आप लोगों ने उन क्वेश्चंस को नहीं पढ़ा होगा तो आप लोग थोड़ा सा कम कर पाए होंगे स्कोर। अगर मैं मैथ्स की बात करूं तो 20 से अगर आप लोगों का 23 नंबर तक आ रहे हैं, मैथ का लेवल थोड़ा सा हाई था, ज़्यादा नहीं था, थोड़ा सा हाई था, तो आप लोग देख लीजिए, आप लोगों के अगर इसी स्कोर का मिल रहा है, इससे मार्क्स मिल रहे हैं, तो आप लोगों का जो ओवरऑल कट ऑफ बनने वाला है तो आपका उसमें चांसेस हैं कि मेरिट में आप लोगों का नाम आ जाए और आप लोग का सिलेक्शन हो जाए। तो अगर मैं जब इसको टोटल करूंगा तो कितना निकल के आएगा, आठ और तीन ग्यारह, ग्यारह का आठ और दो दस और दो बारह और एक तेरह और दो वो सॉरी ग्यारह का एक तीन और दो पाँच और एक छः और दो आठ, कितना निकल के आया हमारा इक्यासी। अगर आप लोगों के सेकंड स्टेज में इक्यासी नंबर तक आ रहे हैं और फर्स्ट स्टेज में आप लोग छियासी नंबर लाए हैं, तो अगर मैं इसका टोटल करूं तो कितना आ गया हमारा 167 आ गया। क्या आ गया, 167 आ गया। तो अगर आपका स्कोर 167 तक जा रहा है तो आप लोगों का, मैं श्योर तो नहीं कह सकता, लेकिन बहुत चांस है कि आप लोगों का सिलेक्शन हो जाएगा। ठीक है गाइस, अब हम लोग बात कर लेते हैं आगे कितना कितना किस किस का मेरिट जा सकता है, कि जनरल का कितना जा सकता है, ओबीसी का कितना जाएगा जा सकता है और एससी और एसटी का कितना जा सकता है। तो हम लोग सभी की बात करेंगे और वुमेन्स की भी बात करेंगे, क्योंकि पिछली बार जब मैंने ग्रुप सी के लिए कट ऑफ दिया था तो काफ़ी क्वेरीज आई थी कि सर वुमेन्स का कितना रहेगा और क्या होता है वुमेन्स के लिए, तो हम लोग इसकी भी बात कर लेंगे। जैसा अभी हम लोगों ने टोटल लगाया तो कितना लगाया, वन सिक्स सेवन, कितना लगाया हम लोगों ने टोटल वन सिक्स सेवन। इसका मतलब हमारा अगर हम जनरल में 165 से लेके 175 के बीच में मार्क्स लेके आए हैं तो हम लोगों का सिलेक्शन कितना हो सकता है, 90% हो सकता है। अब वो आयोग का डिसीजन है कि वो कितना कट ऑफ निकाले। वैसे ये अनुमान बिल्कुल सही जाएगा, आप लोग जब रिजल्ट आया है तो देख लेना और इससे मिला लेना, आप लोगों को यही अनुमान मिलेगा। अगर आपका 165 तक जा रहा है, 165 के और 175 के बीच में आ रहा है तो आपका सिलेक्शन हो सकता है। नेक्स्ट है, हम बात करें अगर ओबीसी की, तो अगर आपका 160 से लेके तक इनके बीच में है। अगर आप ओबीसी में हैं और आपके 160 से ऊपर नंबर हैं या 160 नंबर हैं तो आपका 90 परसेंट सिलेक्शन होने के चांसेस हैं। नेक्स्ट अगर हम एस सी एस टी की बात करें तो मैंने थोड़ा एस सी एस टी का भी लिया हुआ है। एस सी एस टी के लिए अगर आपका 155 155 से 168 नंबर तक, 155 और 168 के बीच में आ रहे हैं तो आपका 90 परसेंट सिलेक्शन हो सकता है। तो आपके चांसेस हैं। अब बात तो बाद में तभी पता लगेगी जब रिजल्ट आ जाएगा असली। अभी आप लोग सिर्फ इसका देखिए और जो भी मैं बता रहा हूँ आप लोग बस ध्यान से सुनिए, ठीक है गाइस। नेक्स्ट अगर हम बात करें वुमेन्स की, तो वुमेन्स की बात करें तो वुमेन में कितना कट ऑफ जा सकता है हमारा। वुमेन में आप लोग सभी लोग जानते होंगे कि वुमेन का स्पेशल रिजर्वेशन रहता है। वुमेन का क्या रहता है, स्पेशल रिजर्वेशन रहता है, इनको कोटा मिलता है अलग से, ठीक है गाइस। तो इनका थोड़ा सा कट ऑफ कम जाता है। अगर हम लोग वुमेन की बात करेंगे तो वुमेन का कितना जा सकता है, 145 से लेके 155 तक जा सकता है। तो अगर कोई लड़कियों ने फॉर्म भरे हुए हैं, अगर उनका स्कोर 150, 145 से लेके 155 तक आ रहा है, उसके बीच में स्कोर कर रही हैं वो लोग, तो उनका स्कोर अच्छा है और उनके सिलेक्शन होने के 90% चांसेस हैं। तो ठीक है गाइज, आज की वीडियो हम लोग इतना ही रखेंगे। मैंने आप लोगों को जो बताया है, आप लोग इससे अनुमान लगा सकते हैं कि आप लोगों का सिलेक्शन होने वाला है या नहीं होने वाला, ठीक है। तो आज की वीडियो में इतना ही है। अगर आप लोग नेक्स्ट एग्जाम मेंस की एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप लोग मेरे चैनल पे जो प्रैक्टिस सेट्स पड़े हुए हैं आप लोग उनको जरूर देखिए, ये आप लोगों को बहुत हेल्प करेंगे। और मैं डेली बेसिस पे वीडियो डालता हूँ, प्रैक्टिस सेट डालता हूँ, जिस पे आप लोगों को बहुत ज़्यादा फायदा होने वाला है। मैं इंग्लिश का प्रैक्टिस सेट भी डालता हूँ आपके लिए, मैथ का प्रैक्टिस सेट भी डालता हूँ और जीके के क्वेश्चंस भी डालता हूँ जो बार बार रिपीट होते हैं, जैसे कि इस बार एग्जाम में आए हैं वही क्वेश्चंस डालता हूँ जो बार बार एग्जाम में रिपीट होते रहते हैं। जीके के वही क्वेश्चंस को लेता हूँ मैं जो ज़्यादातर रिपीट होते हैं। एंड अब हम बहुत जल्दी से हिंदी के लिए, हिंदी के लिए भी तैयारी कर लेंगे। मैं हिंदी इसलिए नहीं करा रहा था क्योंकि बहुत ज़्यादा लो लेवल के एग्जाम आ रहे थे और बहुत ज़्यादा लो क्वेश्चंस आते थे, इस वजह से हिंदी के नहीं करा रहा हूँ। मैं इंग्लिश और मैथ पे बहुत ज़्यादा फोकस करा रहा हूँ। तो आप लोग अगर मेरी नेक्स्ट एग्जाम के लिए तैयारी कर रहे हैं तो आप लोग मेरी वीडियो को देखते रहें और मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो आप लोग सब्सक्राइब कर लें, ठीक है guys. Good bye, take care, have a nice day.